स्टुडेंट वेलकम टू एस्वी अकेडमी रावला एस्वी अकेडमी रावला की ओनलाइन क्लासिज में आप सभी का हार्दिक स्वागत है आज हम क्लास सेवंथ सब्जेक्ट संस्क्रित पाथे अपुष्टे गुरूची राद्यूतियो भागे में सस्टम पाथ है यानि छटा पाथ सदाचार है सदाचार पाथ को पढ़ेंगे पिछले वीडियो में हमने इस पाथ का हिदिरवाद पढ़ लिया था लेकिन इसी पाथ का मैं हिदिरवाद वापिस रिपीट करने जा रहा हूं तो आईए लेसन नमबर 6 सदाचार है आलशे में ही मनुशा नाम सीरस्तो महाने रिपूहू नास्तियू अध्यमू समहें बंदू कृत्वा यम नावसु दिती आलशे में ही मनुशा में मनुशा में स्रीर में स्तित महाने महाने रिपूह में सत्रू नास्तो नास्ति पलस नास्ति में नास्ति में ही हैं उद्यमिस प्रिश्रम सममिस समान यानि प्रिश्रम के समान कोई भी बंदू मिस बंदू कृत्वा मिस करके यम नावसृति नावसृति करता है दुखी होता है इसका अंधिवार्द है आल से ही मुनिश्यों के स्रीर में रहने वाला सबसे बड़ा सत्रू है उद्यमिस प्रिश्रम के समान कोई भी बंदू नहीं है और जिससे करके अर्थात प्रिश्रम को करके मुनिश्य कभी भी तुखी नहीं होता है आप प्रहिकाम है दोपहर के बाद करने योगे कारे दोपहर के बाद वाला कारे है और दोपहर से पहले वाला कारे दोपहर यां दोपहर के बाद वाला कारे और दोपहर से पहले वाला कारे करना चाहिए नहीं परतिक्षते नहीं परतिक्षते मिश परतिक्षा मर्ति मिश मर्तिव कृतमस्य है नहीं वा कृतमा यानि कारे किया हुआ है या नहीं किया हुआ है आने वाले कारे को आज ही करना चाहिए दोपहर के बाद करने वाला कारे और दोपहर से दोपहर के बाद करने वाला कारे दोपहर से पहले करना चाहिए मर्त्यू कभी भी पर्तिक्षा नहीं कर दी है कि उसका कारे किया हुआ है या नहीं तीसरा है सत्यम बुर्याद पिर्यम बुर्याद ने बुर्याद सत्यम पिर्याद सत्यम बुर्याद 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 सत्यम कभी नहीं बोलना चाहिए, ऐसे धरम है सनातना, यही सनातना धरम है, यही सनातना धरम है, सर्वता विवारे, सयाद, ओद्यारेम, सत्यता तथा, रिजुता, मर्दुता, चापी, कोटियम, नहीं कर दाचिने, कोटले होता है कोटलता, रिजूता, रिजूता है सरलता, मर्दूता होता है कोमलता, सरलता में हमेशा, व्यवार में सियात में होनी चाहिए, उदार में उदारता, सत्य में सत्यता या सच्चाई, या मनुश्य के व्यवार में हमेशा उदारता, सच्चाई, तथा उसी प्रका सरलता वैको मलता भी होनी चाहिए यहने मुनिश्य के वैवार में हमेशा उदारता सचाईता उसी प्रकार से सरलता वैको मलता होनी चाहिए चापी कोटले ना और हमारे लेकिन कभी भी हमारे वैवार में कोटलता नहीं होनी चाहिए अब फाइव नंबर शिरेष्ट जनम गुरु चापी मातरम पितरम तथा मन्षा क्रमना वाचा सेवते सतत सदा शिरेष्ट मिस शिरेष्ट जनम इस मनुश्यों को या व्यक्तियों को या लोगों को गुरु मिस गुरु की चाप चै अपी चै प्रस्वी हमेशा अपने गुरू माता पिता तता सर्जन व्यक्ति की मन वचन और करम से निरंतर शेवा करनी चाहिए अठार हमें कहने का से है कि हमें अपने मन वचन और करम से अपने गुरू माता पिता और सर्जन व्यक्ति की सेवा करनी चाहिए सिक्स नमबर है मित्रिन क्रहम करतवा ने कदापी सुखी जने इती ग्यात्वा प्रियासिन तदेव परिवर्जियत यानी मित्र से जगडा करके कोई भी व्यक्ति सुखी नहीं होता है बचना चाहिए यह बात जानकर यानि यह बात जानकर या सोचकर हमें उस जगडे से प्रियातन पुरोग बचना चाहिए मरता उस लड़ाई जगड़ा करने से बचना चाहिए HEY कार्ट का निकारस है कि मितर के सात कल這些 जगड़ा करने से बचना चाहिए तो यह था हिंदीनवाद सद्धाचर परथ का पुने हिंदीनवाद तो इन पार इस इन पेरों का यानिन इन इच्छा पध्यों का हेंद्य वाद में ने आपको आपके लिए अंगे लिखा है तो आप इन पेरों को जैसे मेरे कोप्ह Company में अपर लिखा हुआ है click सब्सक्राइब कोभी में उतार लें जैसे में वह रही देखो सस्ट है a3Sやm--- numbers इस तरह से आप इसका हिंदिनवार उतार शक्ते हैं कि यह दूसरे का है सब्सक्राइब डैस डैस क्रितम कि इसी वर तीसरे का सत्यम डैस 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 सनातना है सत्य बोलना चाहिए पिर यह बोलना चाहिए लेकिन एपिर यह सत्य नहीं बोलना चाहिए और पिर यह लगने वला एपिर यह सत्य कभी नहीं बोलना चाहिए यही सनातना दरह में रतात कड़वा सच और मीठा जूट कभी नहीं बोलना चाहिए यही सनातना दरह में चोथा मुनिश्य के वेवार में मेंशा उदारता चाहिता उसी प्रकास सरलता वैकूम बलता होनी चाहिए लेकिन कभी भी हमारे वेवार में कुटलता नहीं होनी चाहिए ये चोथे का हिंदीन वाद है शिवार पांच वाँ मित्र से जगडा करके कोई व्यक्ति कभी सुखी नहीं होता अता ये बाद जान कर ये सोच कर उससे यह जगड़े से प्रेजन पुरोग बचना चाहिए अथात मित्र के साथ कलह या जगड़ा नहीं करने से बचना चाहिए तो छह पैरों के पद्धियों के हिंदिय है बाद अब नेक्स्ट इसके बाद है सब्दार्थ रिपू, सत्रुह, उद्यम, परिश्रम, स्रीरिष्ट नहीं है अवस्टी दुखी होता है शवय आने वाला कल कुरवीत करना चाहिए पुरवाहे दोपैर से पहले आप प्रही करम दोपैर के बाद करने योगय करे इन दोपैर के बाद करने योगय करे अनर्तिम जूट सनादने सदा से चला आ रहा हो सियात है हो ओदार्यम उदार्ता रिजुता सरल्ता मर्दुता कोमल्ता कोटिलम कुटिल्ता या टेड़ापन सेवते सेवा करने चाहिए परिवर्जेत बचना चाहिए और वाचा मिश्वानी से तो यह इसके सब्दार्द है अब नेक्स्ट अब इसके अप्यास परसन है आज अप्यास परसन हम आज चार यह अप्यास परसन करेंगे बाकी के बच्चे हुए अप्यास जो परसन है बाकी के जो बच्चे अप्यास परसन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे तो पहला परसन है सरवानी, स्लोकान, सह सुरगायत है तो गाने हैं तो हमने यह पढ़ चुके हैं पहला कोश्चन नहीं करना है दूसरा है उप्युक्त कतनम, कतनाम समक्षम उप्युक्त कतनों के सामने आम और अनुप्युक्त जो गलत कतनों के सामने नहीं लिखना है तो यह कतन सही है, इसके लिए क्या होगा आम है, आम का मत्राव हाँ अन अर्थम ब्रयात जूट बोलना चाहिए, तो यह कतन गलत है, इसके लिए होगा नहीं मन सा स्रेष्ट जन्म से, मन से स्रेष्ट लोगों की सेवा करनी चाहिए, ये कतन बिल्कुल सही है, इसके लिए आम मित्रेन कलाहम करतवा जनेश सुखी होती मित्र के साथ जगडा करके व्यक्ती सुखी होता है तो ये कतन क्या है गलत है तो इसके लिए क्या आएगा संस्कित में नहीं सब्सक्राइब आने वाला कारिया आज ही करना चाहिए यह कतन्बिलकुल सही है तो इसके लिए आउगा आम तो पहला आम है दूसरा नै तीसरा आम चोथा न्य और पांचमा आम है अब एक पद और एक पद में उत्तर देना है के कहने पर्तिक्स दे कोन पर्तिक्स नहीं करता के ने पर्तिक्ष दे, कोन पर्तिक्षा नहीं करता, मर्ति हूँ, तो कैके जगे आगे, मर्ति हूँ सदा कदा व्यवारे से दे, सत्य से, सत्य से कब व्यवार होना चाहिए, हमारा व्यवार कैसा होना चाहिए सरवदा हमेशा हमारा व्यार सत्य से परिफून हमेशा हमारा व्यार अच्छा होना चाहिए सरवदा हमेशा ही सत्य ता कदा व्यवारे सत्य कब व्यवार में होनी चाहिए यानि सत्य जो बोलते हैं वो व्यवार में कब होनी चाहिए सरवदा हमेशा ही होनी चाहिए किम पुर्यात क्या बोलना चीकिस के सथ जगडा कर्के व्यक्ति मित्रेण aggi get कै माहां जट्रो हमारी स्रील में तृष्ट है रहता है कालस्यम महान शत्रू उमारे श्रीर में रहता है तो पहले एक आंसर हो गया मर्ति हुँ सत्यता कदा विवारे सियाता है सरवदा किम बुर्याता है सत्यम केल से कलम करित्वा नरसुकी नववेद मित्रेन और कै महारी पू कोस्चन में पूर्ट रहे खंकित पदानी आधरीद रहे खंकित पदों को अदार मानकर परिस्टनों कारिवान करो मर्तिव यसे पराइस हभि संसधking मर्तिव मुद्ध पराइस चेश पनाथ romance आए किकशा की रूप चलाने है बाकी आगे क्वेश्चन मारक चिन कलहम करतवा नर्य दुखी जगडा करके मनुश्य दुखी होता है तो क्या करके मनुश्य दुखी होता है तो किम करतवा नर्य दुखी बवती और आगे क्वेश्चन मारक चिन मैंने लगाना भूल गे इसलिए आपने ल गालना है कलम करतवान रहा याने जगड़ा करके मुश्य दुखी होता है तो क्या करके क्या को क्या वो लेंगे किम करतवान रहा दुखी बावती पित्रम करम नाम सेवते पिता की करम से सेवा करनी चाहिए यानि किस की कम कम करम नाम सेवते कम करम नाम सेवते पित्रम की वेवारे मदूरता स्रेयसी वेवार में मदूरता होनी अच्छी है वेवार में मदूरता होनी अच्छी बात है तो वेवार में क्या होना अच्छी बात है तो का मर्दूता सब्सक्राइब इस्त्रिलिंग का इसलिए का आएगा वेवारे का स्रेयसी वेवारे का स्रेयसी अंत म किस्ट वार कग चिन सरवता व्यवारी रिजुता भी दिय है हमेशा व्यवारमी शलता हो नि चाहिए कभ उपवमी सलता होने चाहिएουμε मैशारवEd तो कता व्यवारी रिजुता गिर या तो गटाव रेखा कि पदों को दारों में परसनों का निम्मान करना तो इसके आज हमने क्वेस्टन दूसरा तीसरा और चोता यह आपको गरह करे के रूप में करने है और साथ में सब्दार्थ भी इसकी गरह करे के रूप में करने हिंदीन वाद सबसे पहले इसका हिंदीन वाद आपको अपनी पाठे नोट बुक में करना है हिंदीन वाद सब्दार और क्वेस्टन नमर दूसरा क्वेस्टन नमर तीसरा और क्वेस्टन नमर चार यह आपको ग्रह करे के रूमें आज करने हैं तो आज के लिए बचो इतना ही नेक्स्ट व